This village is fond with love and peace and there is no space for casteism in this village. देते हैं भाई तू चाल और तू आगे है और तू चौधरी बना दिया, तो वो साल का बच्चा है उसको आप ज़बरदस्ती पार्ले का बिस्किट खिला रहे हैं, और वो अगर क्रीम का बिस्कुट खाना चाहता है तो वो क्रीम का ही खाएगा जी, वो पार्ले का नहीं खाएगा दबाव से। जी हाँ।
नमस्कार साथियों, कैसे हैं आप सभी? आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है हमारे चैनल पर। आज आपको सरपंचों की सीरीज के तहत हम गांव खेड़ी जसौर से वार्ड नंबर चार से भाई जितेंद्र कुमार उर्फ जीतू भाई के साथ जुड़े हैं। ये वार्ड चार से पंच पद के उम्मीदवार हैं और आज इनकी राय लेते हैं। तो सबसे पहले ग्रामवासियों को क्या कहना चाहेंगे जीतू भाई?
आकाश जी, सबसे पहले मैं ग्रामवासियों को और अपने माता पिता तुल्य बुजुर्गों को, अपने भाई बहनों को सबसे पहले बोलता हूँ राम राम।
तो जितेंद्र भाई, सबसे पहले आता है सवाल कि आपको कई नामों से जाना जाता है, जितेंद्र, जीतू, फूल का भाई, तो इनके पीछे क्या कारण है, एक बार बताओ ग्रामवासियों।
जी, ये गांव वालों ने ये नाम दिए हैं जी। गांव में जैसे घूमे हैं, कोई बोल देता है फूल का भाई होगा, किसी दादी ने किसी ताई ने कोई काम कह दिया, जा भाई यो काम कर दे, फूल का भाई होगा उसने बुला लिया, वो यो काम कर देगा। किसी ने आप जैसे जो यूथ है जो थोड़ा बाहर जाते हैं तो वहाँ नाम थोड़ा शॉर्ट करके बोलने की वहाँ ज़रूरत पड़ गई कई बार कॉलेज वगैरह में कहीं पे, तो वहाँ पे जीतू नाम यूज़ कर दिया गया। वैसे मेरा नाम जितेंद्र कुमार ही है और निशान मेरा सीढ़ी का है।
तो जैसे सीढ़ी का निशान आता है, सीढ़ी ऊपर चढ़ने के काम आती है, तो क्या आपको ये सीढ़ी ऊंची बुलंदी तक पहुंचाने का काम करेगी?
जी, मैं बिल्कुल एक बात कहना चाहूँगा आपको, मैं अपनी बुलंदी के लिए ये सीढ़ी का निशान नहीं लाया हूँ आज। मैं सिर्फ और सिर्फ वार्ड नंबर चार की जो जनता की आवाज़ है, जिन्होंने आज एक सच्चाई और अच्छाई का ये फैसला लिया है आकाश जी, और इसके लिए सिर्फ और सिर्फ ये सीढ़ी का निशान एक विजेता निशान आया है और ये ऊपर चढ़ने का काम करती है। और मेरे विरोधी को मैं सबसे पहले एक बीच में मैं ये बात छोड़ता हूँ, मैं उसको भी प्रणाम करता हूँ पहलवान जी को। हालांकि वो मैंने ही प्रचार पहलवान जी का बड़े भाई हैं, उनको मैं प्रणाम करता हूँ झुक के, और उन्होंने मेरे को आशीर्वाद भी दे दिया है सहमति से तो वैसे, लेकिन दो चार आदमी जो हो जाते हैं थोड़ा करते हैं, उसके लिए थोड़ा और भी अभी बात चल रही है।
तो एक मुद्दा आता है जाति के ऊपर राजनीति पर आपकी क्या राय है?
जी, जात हम बड़े बूढ़े हम बैठे हैं, जो दादा अस्सी अस्सी साल के, नब्बे नब्बे साल के हैं हमारे, वे न्यू बताओ, मैं तो हूँ एक छोटा सा एक बच्चा उनका, और आपका भी एक, आप तो थोड़ा सीनियर रहा होगा, स्कूल मेट आप रहे हैं, जानते हैं जिस प्रकार से मैंने जीवन जिया है। जाति बताई दादा हर ने डाई, ये आप समझो हो। और ये जाति जो बनावे हैं ये सिर्फ राजनीति के टाइम पर जाति बनाई जाती है। हम आपस में ब्याह भराते हैं, हम जावा हाँ, किसी ही जाति नहीं बूझते, न्योते न्योतार दिया हाँ, जब कन्यादान गाला हाँ किसी ही कोई जाति नहीं पूछी जाती। वहाँ गांव में भंडारा हो है, जब देवी में हो है या हवन हो दादा टुंडे महाराज पे या दादा खीमा वाले पे, कहीं भी वहाँ कोई जाति का इस प्रकार का, मैं इसका कति बिल्कुल दिल से खंडन करता हूँ।
एक भाई जितेंद्र, आपने कुछ तैयार कर रखा था अंग्रेजी भाषा में।
जी हाँ
एक बार ग्रामवासी कहते हैं कि भाई जितेंद्र है ऐसे घूमता रहता है, तो हम हमने आपकी अंग्रेजी सुनी, बहुत अच्छी लगी। ग्रामवासियों को क्या बताएं अंग्रेजी?
जी, एक शब्द है, बड्डे ने भी समझा दूंगा, भैया ने भी, यूथ है। This village is fond with love and peace and there is no space for casteism in this village. बड़े भाइयों, दादा ताऊ, तुम सारे पढ़े लिखे हो, घर पढ़े ओढ़ तो कड्डे ओढ़ बत्ती, मारे बूढ़े कड्डे ओढ़ हैं पढ़े ओढ़ हैं। इसका मतलब है यो गांव जब इसकी नींव रखी गई, जब प्यार और शांति के लिए रखी गई, इसमें जाति का कोई भी नहीं है। जितने भी उम्मीदवार हैं, कृपा करके बड़े भाइयों हाथ जोड़ के निवेदन करूँ, ये गांववासी होने के नाते, थारा छोटा भाई होने के नाते, जाति का कहीं भी यूज मत करो, भाईचारा फिर भी रहेगा। दादा हर सात पीढ़ी आड़े हमारी होगी, कोई जाट बामण ना, कोई दूसरी जाति का ना, कोई वाल् महर्षि वाल्मीकि थे आकाश जी। एक थोड़ा सा मैं लंबा करता हूँ, आप थोड़ा परेशान हो रहे होंगे, हालांकि मेरे इस जो डिटेलिंग मैं बता रहा हूँ, लेकिन आज मैं अपने भाइयों के सामने दिल से एक बात ये उठाता हूँ और रखता हूँ। महर्षि वाल्मीकि ने रामायण लिखी थी जी, इस बात को सब जानते हैं। तो रामायण को कौन नहीं पढ़ता, कौन जाति देख के पढ़ता है? भगत सिंह और फांसी पे झूल गए थे, उन्होंने जाति नहीं पूछी थी। जी
तो अब सवालों की शुरुआत करते हैं जितेंद्र जी, आपके ऊपर सबसे पहले आरोप लगते हैं कि किस ताकत ने आपको चुनाव में उठाने का काम किया है?
जी, इस बात का मैं बिल्कुल एक खंडन करता हूँ। एक मेरे ऊपर बहुत बड़ा आरोप लगाया जा रहा है और दबाव भी मैं आपको अगली कड़ी इसी में बताता हूँ। मेरे ऊपर ये आरोप लगाया जा रहा है, इसके पीछे किसका हाथ है, राजनीति इसके वार्ड नंबर चार से किसने उठा दिया। तो मैं इस बात का एक जवाब देता हूँ। मेरे चार नंबर वार्ड के दो सौ इक्यासी वोटर जो आज वोट लिस्ट पे विद्यमान हैं और जो दो सौ इक्यासी वोटरों के साथ जो एक हज़ार आदमी और जुड़े हुए हैं, मेरा दो साल से लेके मेरे वार्ड का और सौ साल तक का आदमी आज वो मेरा वार्ड में मेरे को उठाने का काम किया है उन्होंने और साथ देने का काम किया है, इस अच्छाई और सच्चाई को आगे बढ़ाने का काम किया है।
एक बात आती है निजी जीवन की, आप सादगी का जीवन जीते हैं, पढ़े लिखे हैं आप, फिर भी ड्राइवर की नौकरी करते हैं। वैसे तो ड्राइवर की नौकरी कोई छोटी बात नहीं होती, अपना काम चलाना होता है, लेकिन फिर भी पढ़े लिखे और मेमोरी में आना, पंचपद के लिए फार्म भरना, इसके पीछे क्या कारण है?
देखो जी, कमाने खाने में कोई टोटा नहीं है, कोई पेट भरा कैसे, कोई चिनाई का काम करके मैं ड्राइवरी करता हूँ। मैं अपनी ड्राइवरी के अंदर दिल्ली सरकार के अंदर केजरीवाल की सरकार ने, डीटीसी के चेयरमैन ने, मैं क्लस्टर बस एक सौ निन्यानवे बादली रेलवे स्टेशन से पुरानी दिल्ली रेलवे स्टेशन चलाता था, तीन उसके अप डाउन होते थे। मेरी वहाँ ड्यूटी को देख के मेरा रानी खेड़ा डिपो के अंदर आज के दिन भी पोस्टर लगा हुआ, वहाँ मेरे को सम्मानित किया गया है। मैं अपने काम को भगवान मानता हूँ। आज मेरे को दस आदमियों ने, जिनके आत्मा को जो दबे हुए आदमी हैं, जो एक मैं गरीब आदमी हूँ, मेरे ऊपर भी थोड़ा ये दबाव था, तो उन आदमियों ने मेरे को इस इलेक्शन में उठाने का काम किया। मेरे ऊपर कोई राजनीतिक दबाव नहीं, कोई राजनीतिक ताकत नहीं है और कहीं से भी मेरे को किसी ने भी नहीं मदद करी है। मेरे दो सौ इक्यासी में वो वार्ड के वोटर और उनसे जुड़े हुए जो 800 या 700 आदमी हैं, वो उन्होंने मेरे को उठाया है।
तो एक बात आती है जितेंद्र भाई की लोग कई लोग बोलते हैं कि आपको वोट क्यों दें?
हाँ जी, मेरे को वोट अपने लिए दें। आज मैं जिस प्रकार से हर देल के ऊपर मैं हाथ जोड़ कर आया हूँ, झुक कर आया हूँ, इस इज्जत ने मैं रखूँगा बड्डे की ने, और यो मान सम्मान मैं आने वाली पीढ़ी ते बताऊँगा कि इस इस तरीके की भी बात आई थी। जब चार आदमी बैठ के फैसला करते हैं तो वो फैसला नहीं होता। बड़े बूढ़े आज वे मैं देखता हूँ, हालांकि विरोधी हैं, मैं नाम नहीं लेना चाहूँगा क्योंकि इसमें तो ओपन होना ही पड़ेगा, मेरा और चुनाव एक ही मेरे सामने है। लेकिन चुनाव ये है कि जो दो सौ इक्यासी वोटर हैं, क्या उनका मन टटोला है आपने?
तो एक सवाल और आता है कि बंद कमरे की एक राजनीति होती है, आपने आपने ये बताया था कि बंद कमरे की एक राजनीति काफ़ी चली हुई है आज के दिन, उसके बारे में क्या बोलना चाहेंगे गाँव से?
इसके बारे में मैं बोलना चाहूँगा, अपने जो दादा ताऊ बड़े बड़े हैं, जो गांव के सम्मानित आदमी हैं, जो पढ़े लिखे आदमी हैं, जो गांव का नाम बाहर तक रोशन किया उन्होंने, सुभाष चंद्र फौज जी जी की भी जो फौज की आज़ाद हिंद फौज थी उसके अंदर भी स्वतंत्रता सेनानी हमारे रहे हैं, उनको आगे आना चाहिए। ये वार्ड नंबर चार का मैं मुद्दा बताता हूँ। और मेरे को इस बाहर की राजनीति से कोई मैं सरपंची का चुनाव नहीं लड़ रहा, कोई मैं एमएलए का नहीं लड़ रहा, ना मैं कोई ऐसा वो कर रहा हूँ। सिर्फ मैं एक वार्ड नंबर चार के लिए इस जनता के माध्यम से, इस कैमरे और इस मीडिया के माध्यम से एक ये बात मैं ज़रूर पहुँचाना चाहूँगा गांव के अंदर, पूरे गांव के अंदर, कि चार आदमी जब बैठ के एक कमरे के अंदर और बोल देते हैं भाई तू चाल और तू आगे है और तू चौधरी बना दिया, तो वो हमारे लिए एक ऐसा नहीं है मेरे लिए हुई। मैं हर घर पर गया, मैंने हर आदमी से पूछा, तो इसलिए मैं अपने प्रचार में बोलता हूँ कि बंद कमरों की राजनीति अब बंद हो जाएगी।
तो एक बात और आती है जितेंद्र भाई, वार्ड नंबर चार एक विषय बना हुआ है खेड़ी जसौर गांव में, हर जगह आपके आपका जिक्र होता रहता है कि जीतू भाई उठा हुआ है, कुछ लोग हंसते भी हैं, कुछ लोग आपकी मदद भी करते हैं, उनको क्या बोलना चाहिए?
देखो जी, लोगों का काम तो है बोलने का, कुछ भी आप करोगे जब भी बोलेंगे, कुछ भी नहीं करोगे जब भी बोलेंगे। मैंने कुछ करने की हिम्मत दिखाई है, मेरे वार्ड के आदमियों से पूछ के उनका आशीर्वाद लेके तो मैं आगे बढ़ने के लिए काम करूंगा, मैं पीछे हटने के लिए नहीं करूंगा।
तो एक सवाल हो रहा था, जैसे हम देखते आए हैं कि पं, पंचों का, का सरपंच पर कई बार कामों को कामों को लेकर दबाव बनाया जाता है, लेकिन क्या आप चुनाव अगर जीत जाते हैं तो क्या जितेंद्र भाई भी सरपंचों के दबाव में रहेंगे, आप वार्ड का विकास नहीं कर पाएंगे?
भाई साहब, ये तो आकाश जी मेरा गांव मेरा राम बता सके है, मेरे ऊपर किसी का कोई दबाव नहीं। मेरे ऊपर दो सौ इक्यासी वोटर और उस वार्ड का दो साल से लेकर सौ साल तक का मेरे ऊपर दबाव होगा। और मेरे ऊपर नहीं, उस सरपंच को भी आने वाले को आकाश जी मैं सावधान कर रहा हूँ, आने वाला सरपंच ये बिल्कुल ध्यान रखे, आकाश वार्ड नंबर चार से दो सौ इक्यासी जो वोटर हैं और उनके साथ जो 800-700 आदमी जुड़े हुए हैं, ये हज़ार आदमियों की आवाज़ एक जीतू नाम से जानी जाएगी और मैं उनकी आवाज़ को बुलंदी के साथ उठाने का काम करूंगा। जो ये बंद कमरे की राजनीति है, जो पुराने डच हैं, जो राजनीतिक धुरंधर बने बैठे हैं गांव में कि हम न्यू घुमा दें, हम न्यू घुमा दें, इनको जवाब देने का काम करेंगे। जो मेंबर, जो पंच हम चुनते हैं आकाश जी, उसका क्या माध्यम रहता है, चार आदमी बैठ के कर लेते हैं, वो फैसला हो गया, ठीक हो गया। और एक चीज़ मैं और जोड़ना चाहूँगा जी, आज के दिन जो भी वार्ड के अंदर, जिस भी वार्ड के अंदर, गांव के अंदर, खेड़ी जसौर बोलो, जसौर खेड़ी बोलो, ये गांव है अपना, यहाँ के अंदर जो भी सर्वसम्मति से चुन के मेंबर आए हैं, मैं उनका हार्दिक स्वागत करता हूँ और जनता का बहुत ही तहे दिल से शुक्रिया करता हूँ, क्योंकि सभी ने बैठ के पूरे पब्लिक के बीच में बड़े छोटों का आशीर्वाद लेके इस काम को किया है। और मेरे वार्ड के अंदर जो मेरा भाई है, मेरा बड़ा भाई है, मेरा ही माजाया भाई है, हालांकि क्योंकि हम सब एक ही से ही पैदा हुए हैं इस गांव में, ऐसा कोई नहीं है कोई एक माँ से पैदा नहीं हुआ, एक ही माँ है। तो उस लाडले मेरे भाई ने एक काम किया है, चार आदमियों को लेकर बैठ के सोफे पर चला के ऐसी, जब जीतू घर घर जाके वोट मांग रहा था, हाथ जोड़ रहा था, मेरा मजाक उड़ाया जा रहा था आकाश जी, मेरे को भी वो तड़प महसूस हुई और मेरे दो सौ इक्यासी वोटरों को तड़प महसूस हुई, और वो उन वोटरों का और उन वोटों का आत्मविश्वास मेरे अंदर बोलता है, अधिक विश्वास नहीं बोलता है।
तो बात आती है सबसे पहले जितेंद्र भाई कि राजनीति का मतलब क्या है आपके लिए?
जनता की ताकत, एक ही शब्द में दे रहा
और लो, और लोगों से जो जुड़ाव है, खासकर वार्ड नंबर चार आपसे क्यों जुड़े, इसके पीछे क्या कारण?
इसके पीछे जी सबसे बड़ा कारण तो ये है कि बड़े बूढ़ों की, परिवार के छोटों की रजामंदी और परिवार के बीच में बैठ के जो मैंने आज जिनसे जो वचन वायदे जो बात करी हैं, मैं एक गीता तो हालांकि यहाँ है नहीं, लेकिन दिल में है, और मैं उस दिल में जो गीता बसी है या इन अपनी कसम खा के कि कोई भी मेरा विश्वास करे ना करे, मेरा भगवान मेरा आत्मा मेरा विश्वास कर रही, इस बात को गांव जानता है, उसके लिए मैं इस चीज़ के लिए आगे आया हूँ। और इसी चीज़ के लिए मैं आज फिर से एक बार जनता का और वार्ड नंबर चार का धन्यवाद करता हूँ, जो मेरे वोटरों ने और मेरे वार्ड के जनता ने इसको इतना मुद्दा बना दिया गया है।
तो एक बात आती है जितेंद्र भाई, रिजल्ट को लेकर आपकी क्या राय है, हार या जीत, इसको लेकर क्या बोलेंगे?
हार या जीत जो भी फैसला होता है वो राजनीति का जिस दिन वोटों की गिनती होती है उस दिन होती है, या फिर जो वोटरों का मन होता है वो बता देते हैं। लेकिन मेरी जीत और हार का फैसला दो सौ इक्यासी वोटरों की जीत होगी, उनकी हार होगी, मेरी कोई जीत नहीं होगी। मैं कोई मेंबर पद के लिए नहीं आया हूँ यहाँ। आज जो मैं जिनसे जो वादे कर रहा हूँ, मैं उनके वादों को खरा उतरने के लिए, बंद कमरे की राजनीति ख़त्म करने के लिए, चौपाड़ है भाई, गांव है, बीच में लियाओ सरपंच ने, आड़े फैसला कर भाई। मेंबर तोड़े हैं, मेंबर चार कार में बैठ के जा हैं, एसी में बैठ चला के जा हैं, गांव के लखाते रह जा हैं। तू मेंबर बनाया था भाई, किस सोच के लिए मेंबर बनाया जाता है जी? मेंबर सिर्फ इसी सोच के लिए बनाया जाता है अगर सरपंच कहाँ जा रहा है भाई, इसका वो कर। मैं फिर से आगाज करता हूँ, फिर से आह्वान करता हूँ सभी उम्मीदवारों का, जितने भी उम्मीदवार आए हैं भाई मेरे, उन्होंने बहुत हिम्मत दिखाई है। लोकतंत्र का मेला है, कल जो है दिवाली का त्यौहार है, परसों है, उसके लिए भी शुभकामनाएं देता हूं और सभी उम्मीदवारों का स्वागत करता हूं। एक चीज़ और मैं आपके सवाल के बिना ही मैं जोड़ना चाहूँगा आकाश जी, हालांकि आप बोल सकते हैं कि आप थोड़ा वो कर रहे हैं, लेकिन मैं ये कहना चाहूँगा कि आज के अंदर कौन ऐसा आदमी है या कौन ऐसा दो साल का आप बच्चा है उसको आप ज़बरदस्ती पार्ले का बिस्किट खिला रहे हैं, और वो अगर क्रीम का बिस्कुट खाना चाहता है तो वो क्रीम का ही खाएगा जी, वो पार्ले का नहीं खाएगा दबाव से। जी हाँ,
तो एक बात और आती जितेंद्र जी की, कुछ बोलते हैं कि 200 प्लस का क्या है, वो वो समझाएं एक बार।
ये भी मैं बताना चाहूँगा जी, और इसको तो मैं बड़े गर्व के साथ बताना चाहूँगा। मैं अपने वार्ड के अंदर घर घर गया हूँ। मेरा जो मेरा हालांकि कोई उससे विरोध नहीं है, मेरे सिर्फ राजनीतिक एक विरोध आप बोल सकते हैं इसको, गांव की जो वार्ड की बोल सकते हैं, जो वार्ड की समस्या है उसको उठाने के लिए। और इस चीज़ के लिए मैं सिर्फ एक बात बोलता हूँ, आज जो दो सौ इक्यासी वोटर हैं उनके मन को किसने टटोला है, ये पूछ रहा हूँ मैं। जब वे वहाँ पर बंद कमरे के अंदर चार आदमी बैठ के अपनी घोषणा कर रहे थे, लाडू मिठाई बांटे गए हैं आकाश जी। आज ये भी मैं कॉल करता हूँ जी, वो मेरा कोई राजनीतिक कोई विरोधी नहीं है, कोई उसमें मेरी लड़ाई नहीं है, आगे भी हम उसके भाई रहेंगे, वो हमारा भाई रहेगा, लेकिन बात यार विचारा की है सिर्फ। वहाँ लाडू रसगुल्ले मिठाई बांटी गई, उस टाइम पर आपने किस किस तक बूझी। और एक और बात कहना चाहूँगा, भाई का तो जो है वो मैं तो शुरू से जो है स्कूल में आपके आगे पढ़ा करता, स्टेज पे मैंने फंक्शन में या जहाँ भी जैसा रोल मिला मैं अगुवाई करी, या गांव में कोई बड़ा नेता आया है वहाँ भी मैंने अगुवाई करी है। ये गांव और समाज जानता है। आज भी मेरे स्कूल के अंदर मेरे जो भाषणों हैं या जो मैं चुटकुला मेरे को बोलते छोटा एक मैं बोलना चाहूँगा, गांव को याद भी दिलाना चाहूँगा कि वो चुटकुला जो मैं सुनाता था वही मैं जीतू हूँ और वही आपका बेटा हूँ।
तो एक बात और आती है कि आपकी निजी विकास योजना क्यों क्या है वार्ड को लेकर?
जी हाँ, मेरी निजी विकास योजना ये है जी, जो आज हमारे ऊपर भरोसा करके और हमारे को इज्जत दे रहे हैं और वहाँ पहुँचा रहे हैं, उसका घमंड मत करो मेरे भाई। उनके जैसे पैर ही छूते घूम रहे हो, जीतने के बाद में उसके पैर को छूना नहीं, उसके पैर को चूमना मेरे भाई। और उन आदमियों से बैठ के घर के साथ देहली के साथ एक आदमी चौपाड़े में बैठाया जाएगा। हाँ जी बताओ वार्ड में कित समस्या है, किसके ठूठी का पानी नहीं पहुंच रहा जी, कौन नाली ना ऊंची ठा रहा है, कौन नीची कर रहा है। मैं जोड़ना चाहूँगा, treat everyone as you like to be treated. हर एक के साथ ऐसा व्यवहार करें जैसा व्यवहार आप अपने साथ पसंद करते हैं। हाँ जी,
तो जितेंद्र जी हमारे आखिरी दो सवाल बचते हैं आपसे। एक बाहरी दबाव आपके ऊपर कुछ बनाया जा रहा है, नहीं बनाया जा रहा है किसी प्रकार का?
इसके बारे में जी मैं बताना चाहूँगा, और थोड़ा सा डर था, झिझक थी, लेकिन मेरा गांव मेरा राम है। इस गांव ने, इस राम ने मेरे तो यो खुल के कह दिया है, कोई दिक्कत नहीं है बेटा, अगर तेरा दिल कर रहा है तू इलेक्शन लड़। मेरे ऊपर जी दबाव बनाया गया, मेरे को पैसे में खरीदने की कोशिश करी गई, मैं नाम सार्वजनिक नहीं कर सकता जी, मेरी कोई मजबूरी है।
अगर यो गांव राम मेरा विश्वास करे, मैंने वहाँ जिता के अपने आप ने जिता के आज वार्ड नंबर चार की जनता की जीत हो रही है और वोट वोटिंग वाले दिन तक खुल कर हो जाओगी। जिता के फिर बता दियो, फिर मैं बता भी दूंगा जी। मेरे ऊपर बहुत से भारी दबाव बनाए गए, पैसे से खरीदने की कोशिश करी गई, गोलियों तक की मेरे को धमकी दी गई, एक फैसला गोलियां ते भी हो जाएगा भाई। मैंने एक बात कही भाई, दो सौ इक्यासी वोटर और उनके साथ जो आदमी जुड़े हैं उनने चौपाड़े में बैठा के फैसला कर लो जी, तूने कोई ज़रूरत नहीं है। मैं आज उनकी आवाज़ बन के और आज खड़ा हूँ।
तो एक आखिरी सवाल आता है कि बोलते हैं कुछ लोग कि जितेंद्र भाई जीतू जो है, फूलका भाई जो वो तेज तर्रार है, थोड़ा गुस्सैल स्वभाव का है, इसको लेकर ग्रामवासियों का क्या बोलना?
एक बात बताओ जी, हम जा रहे हैं डीसी ऑफिस में, एक गांव कौन है हमारा jhajjar में, पूरे jhajjar jhajjar में आप ज़्यादा जानते होंगे, मेरे ख्याल से चार सौ प्लस कुछ गांव हैं या bahadurgarh अपने ब्लॉक में बोल। हम डीसी का कोई काम देन, कोई काम अपने लिए लेने जा रहे हैं या कुछ अपना ज्ञापन देने जा रहे हैं, अगर वहाँ हमारे जो मेंबर हैं, हमारा जो सरपंच है, वो एक घबराओगा और कांपेगा तो भाई कौन उनकी सुनेगा। इसलिए मैं इतने तेज तर्रार स्वभाव का अपने गांव तक हाथ जोड़ के वो करता हूँ, इस चीज़ को पॉजिटिवनेस की तरफ ले जाओ, मेरी एनर्जी को, मेरी एनर्जी को नेगेटिव की तरफ मत करो। अगर पॉजिटिव करते हो तो मात्र इस वार्ड से लेकर मैं आज के दिन अपने दो सौ इक्यासी वोटर मेरे जो भगवान हैं और जो ये मेरा वार्ड है और जो ये मेरा गांव है, उनने मैं आगे तक के रास्ते खोलने का काम करूँगा। एक चीज़ आखिरी और कहना चाहूँगा भाई साहब, सिर्फ एक कारण है, या यार कोई किसी का राजनीतिक दुश्मन नहीं, यार कोई दादा लाई किसी का कोई वो दाव पे नहीं लाग रहा, सिर्फ एक गांव के मुद्दे की बात से, एक भाईचारे की बात से, कुण बड्डे छोटिया ने बूझ के चल रहा है भाई, और कुण किसने अपना समझे है, कुण किसने पराया समझे। इलेक्शन के बाद सब फिर भाई इकट्ठे बैठे पाओगे और सब भाई फिर न्यू जाडे में मूंगफली खाओगे।
तो भाई जितेंद्र, एक आखिरी अपील आप ग्रामवासियों से क्या करना चाहेंगे?
आज वार्ड नंबर चार के दो सौ इक्यासी वोटर और इनसे जुड़ा हुआ परिवार दो साल से लेकर सौ साल तक के आदमी को अपने घर के, मेरे घर के मेंबर को बैठा के और फैसला करें। मेरा तो एक चेहरा है, जीत आपने दिखेगी मेरे चेहरे में साहब, और ये मैं विश्वास दिलाता हूँ, मैं अपनी आत्मा से विश्वास दिलाता हूँ, कहीं नहीं बेकूंगा, नहीं झुकूंगा, नहीं थकूंगा, नहीं रोकूंगा। और जी सब हमारे दोस्त, सब हमारे प्यारे हैं जी।
तो आपने इस वीडियो के माध्यम से जितेंद्र कुमार उर्फ जीतू, जिन्हें फूलका भाई के नाम से भी जाना जाता है, इनके बड़े भाई हैं फूल, काफ़ी गांव में काफ़ी नाम रहा उनका, शुरू से काफ़ी मदद करते रहे हैं बच्चों की भी और पहलवानी भी करते थे शायद।
जी देखो, ऐसा फूल का जीवन सबके आगे, किसी के आगे लोक्या नहीं है। इस चीज़ की एक मैं बताना चाहूँगा, यो गांव है आकाश जी, याड़े कुलड़ी में गुड़ नहीं फूट सकता। मेरी फूल की कोई बात नहीं, कोई विचार को लेकर, कुछ आपसी बात को लेकर लड़ाई है, लेकिन फूल मेरे ते दूर नहीं, यो गांव मेरे ते दूर नहीं, यो वार्ड नंबर चार मेरे ते दूर नहीं। दूसरी चीज़, एक ये है अक हमने किसी का कदे बुरा नहीं करया, ना हम बुराई में कदे आए और ना आना चाहते। ये भी मेरा वार्ड चाहोगा तो मैं इलेक्शन लड़ूंगा और मैं वोटिंग के लिए मांगूंगा और प्रचार करूंगा और सारी चीज़ करूंगा। अगर मेरा वार्ड आज भी मेरे लिए असहमत है तो मैं आज भी हाथ जोड़ के पीछे हटने का काम करूंगा। लेकिन बाहर का कोई भी आदमी ध्यान करके सुनियो, आज नंदलाल पहलवान का गांव है यो, उसकी इज्जत करा हाँ, उसने बड्डा माना हाँ, उसके नाम तो लेकर दादा टुंडे महाराज का श्रृंगी ऋषि का यो गांव है, मांडू ऋषि का। तो मैं एक चीज़ कहना चाहता हूँ भाई, किसी से कोई नहीं डरता भाई, सच्चाई और अच्छाई की लड़ाई लड़ो भाई। हाथ जोड़ के थारा छोटा भाई हूँ, अगर आगे बढ़ना चाहूँ तो बढ़ाओ भाई, टांग पकड़ के पीछे मत छोड़ो, खींचो मेरे भाई। और सारे भाइयों ने राम राम। कोई भी आड़े मेरा दुश्मन नहीं भाई, इस गांव में सब मेरे माँ के जाए मेरे भाई हैं भाई। जो भी गलती मैंने करी, आज मेरा वार्ड मेरा गांव मेरी गलतियां ने ढक के है और मैंने पॉजिटिव एनर्जी की तरफ ले जाए। एक चीज़ याद आ गई जी, उंगली माल था महात्मा बुद्ध से मिलने से पहला। आकाश जी आप रिपोर्टिंग करते हैं, आपको थोड़ा वेद शास्त्र का भी थोड़ा सा पठन पाठन का भी आपको थोड़ा, मैं एक टॉपिक ये बता रहा हूँ। तो उंगली माल भी महात्मा बुद्ध से पह-, मिलने से पहले उंगली काट के आदमी हुई गले में टांग लिया करता। निन्यानवे उंगली उसने गले में टांग रखी थी, महात्मा बुद्ध उसको मिले थे तो वो बोला मैं तेरी उंगली काट कर गले में टांगूंगा, मैं डाकू उंगली माल हूँ। वो डाकू उंगली माल ही बुद्ध के साथ वो उंगली नहीं काटी उसने और वो संत कहलाया। तो जी ये जनता है, ये भगवान है। मैं एक कोयला हूँ, अगर कोयला को जनता है ना, एक कोयले को हीरा बनाना चाह रही है तो ये जनता का फैसला है जी, इससे किसी को कोई ऐतराज़ नहीं होना चाहिए जी, इसका स्वागत करना चाहिए जी।
तो आपने ग्राम पंचायत खेड़ी जसौर से वार्ड नंबर चार से उम्मीदवार जीतू भाई को देखा। इस वीडियो के माध्यम से अगर आपको जीतू भाई की बातों को लेकर कुछ संशय हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। अगली वीडियो तक आप लोगों से विदा लेते हैं, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।